भारत ने आखिरकार क्या अब अमेरिका से तेल लेना बंद कर दिया है और भारत का ये निर्णय कैसे असर डालने वाला है? आखिरकार लाल सागर में ऐसा क्या हो रहा है? जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है और हमेशा की तरह जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। भारत अमेरिका से करीब दो लाख पाँच हजार बैरल पर डे कच्चा तेल खरीद रहा है 2023 से। लेकिन आपको बता दें, पहला महीना 2024 का है जब ऐसा लग रहा है कि भारत यूएस से crude oil नहीं खरीदेगा। जो डेटा है केपलर की, वो डेटा कुछ ऐसा ही कह रही है। बल्कि भारत किससे तेल खरीद रहा है? भारत तेल खरीद रहा है इराक से, और ये 21 महीने में सबसे ज़्यादा जनवरी में इराक से ही खरीदा गया है। तो ऐसा माना जा रहा है कि कहीं ना कहीं अमेरिका, अब सवाल ये उठता है कि भारत ने आखिरकार ऐसा निर्णय क्यों लिया है? तो आपको बता दें, इसके पीछे बहुत सारी चीजें हैं। भारत का वैसे तो डिमांड बहुत ही ज़्यादा बढ़ रहा है तेल का, क्योंकि विकास कर रहा है, बहुत जल्दी इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह डेवलप हो रहे हैं, तो भारत को तेल भी चाहिए। तो इन सब के पीछे सबसे बड़ा कारण क्या है? आपको बता दें, स्क्रीन पर द प्रिंट की खबर देख सकते हैं। सबसे बड़ा कारण है लाल सागर पर हो रहे हमले। अमेरिका ने जिस तरीके से अब यहाँ पर जंग ही छेड़ दिया है, और इस जंग के छेड़ने के बाद पेट्रोलियम का जो दाम है वो नहीं बल्कि किराया बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। यूरोपीय यूनियन, यूके, इन सब की तरफ से भी किराया काफ़ी ज़्यादा हो गया है। अब जब किराया काफ़ी ज़्यादा हो गया है तो ऐसे में बहुत मुश्किल है कि आप वहाँ से तेल मंगवाओ और वो सस्ते में आए। भारत पहले ही साफ कर चुका है कि हम एक ऐसे देश हैं जहां 80 से 85 प्रतिशत तक हम तेल बाहर से खरीदते हैं। जब हम बाहर से खरीदते हैं तो हम इतना ज़्यादा पैसा नहीं लगा सकते हैं। अब सवाल ये उठता है कि क्या भारत को आने वाले तेल पर भी हमला हो रहा है? तो भारत को आने वाले तेल पर हमला नहीं हो रहा है। इक्का दुक्का अगर किसी किसी चीज़ को हो गया तो अलग बात है, पर जो स्क्रीन पर आप आर्टिकल देख रहे हैं उस आर्टिकल के अनुसार कहा जा रहा है कि नहीं जी, भारत तेल पर कोई हमला नहीं हो रहा है। पर सवाल ये उठता है कि अगर ये लंबे रूट फॉलो करते हैं या फिर किराया बहुत ज़्यादा वसूल किया जाता है तो ऑटोमेटिक तरीके से दाम यहाँ पर बहुत ज़्यादा बढ़ जा रहा है। और जब दाम बढ़ जा रहा है तो भारत के लिए बहुत मुश्किल हो रहा है कि भारत यहाँ पर तेल खरीद पाए, खास तौर पर अमेरिका वगैरह से। वहीं दूसरी तरफ सऊदी यूएई की बात करें तो यहाँ से आसान हो रहा है भारत के लिए, क्योंकि यहाँ पर रूट भी बदल जा रहे हैं। रूट में कहीं भी लाल सागर है ही नहीं। जब लाल सागर नहीं है तो हमला क्या खाक होगा और ये फिर सप्लाई होने में किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं आती है। अब जहाँ तक बात है चाइना की, तो चाइना के भी यहाँ पर आराम से जहाज निकल जाते हैं। स्क्रीन पर आप एक मैप देख सकते हो। इस मैप में कहा जा रहा है कि चाइना क्या करता है, अपने जहाजों के ऊपर लेबल लगा देता है, झंडे फहरा देता है कि भैया हम चाइनीज हैं, हम चाइनीज हैं, हमारे ऊपर तुम हमला करने की कोशिश मत कर। और जहां तक बात है इस लाल सागर के तनाव की, तो ये लाल सागर का तनाव अभी काफी लंबा चलेगा, ये भी देखने को मिल रहा है। यहाँ पर यूके ने एक बार फिर से अपने वॉरशिप को उतार दिया है। अमेरिका यहाँ पर हूती हमलों का जवाब दे रहा है और हूती भी यहाँ पर लगातार हमले कर रहे हैं। तो यहाँ पर जब ये सारे कांड होने शुरू हो गए तो मोदी गवर्नमेंट बैठी रिव्यू करने के लिए, क्योंकि हमारे पास उतना पैसा नहीं है कि हम बेकार में खर्च करते रहें। अब स्क्रीन पर एक ग्राफ देखिए, इस ग्राफ को शेयर किया गया है एड फिनले रिचर्डसन के द्वारा। और इस ग्राफ में क्या कहा जा रहा है, इस ग्राफ में कहा जा रहा है कि देखो जो रफ्तार है दाम बढ़ने का, वो रफ्तार बहुत बढ़ रहा है। अगर केमिकल की बात करें तो केमिकल के रेट में भी यहाँ पर बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। और अगर हम री रूट करते हैं तो वो भी हमें पर डे डॉलर में अच्छा खासा फर्क पड़ रहा है। अब Red Sea का ये जो क्राइसिस है, ये क्राइसिस असर तो दे रहा है, इसमें कोई दो मत नहीं है। भारत के लिए आसान क्या पड़ रहा है, भारत के लिए आसान पड़ रहा है कि भारत अब Red Sea वाले इलाके को ही छोड़ रहा है तेल के लिए खास तौर पर। और अमेरिका से भारत ने तेल खरीदना कथित तौर पर कम इसलिए कर दिया है क्योंकि अमेरिकी जहाज़ों को खास तौर पर निशाना बनाया जा रहा है। हाल ही में अमेरिका का एक जहाज जो भारत आ रहा था उसे निशाना बनाया गया और इस तरीके के हादसे कहीं ना कहीं समस्याओं को और भी ज़्यादा बड़ा ही कर देते हैं। वैसे आपको बता दें, यहाँ पर अमेरिका भी अपने अपने पोर्ट पर कंटेनर्स की संख्या को बढ़ा रहा है ताकि इसे दिक्कत ना हो। इनबाउंड कार्गो शिप्स को बहुत ज़्यादा बढ़ाया जा रहा है, पर इन सब का कोई फ़ायदा होता हुआ नज़र फिलहाल के लिए नहीं आ रहा है। अब आपको लगेगा कि क्या अमेरिका इतना बेबस हो गया है, इतना लाचार हो गया है? नहीं, अमेरिका इतना बेबस या लाचार नहीं हो गया है। समस्या ये है कि अमेरिका अभी ये नहीं चाहता है कि ये युद्ध इतना ज़्यादा बढ़ जाए कि स्थितियां फिर संभालने के लायक न रहे, फिर ये एक अलग ही रूप ले ले। यही वजह है कि अमेरिका यहाँ बहुत संभल कर चल रहा है। अमेरिका मिडिल ईस्ट के देशों को साथ में लेकर चलता हुआ दिख रहा है। एकदम से एग्रेसिव होकर कोई ऐसे हमले नहीं करना चाह रहा है। अमेरिका ने अभी हाल फिलहाल में यमन पर हमला किया था और अभी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं फ्रेश स्ट्राइक भी किए गए और हूतियों के द्वारा भी छह एंटीशिप मिसाइलों को मारा गया। अब स्क्रीन पर आप देख सकते यूएस डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस के इस खबर को देख सकते हैं, जिस खबर में इस बात को कहा जा रहा है। तो ऐसी चीज़ें यहाँ पर लगातार हो रही हैं और इन चीज़ों की वजह से फिलहाल निकट भविष्य में शांति स्थापित होने से रही। पर आपको बता दें, यहाँ पर एक काम अमेरिका ने किया था, जब रूस यूक्रेन युद्ध शुरू हो गया था तो अपने प्रोडक्शन को भी बढ़ा दिया था और इस प्रोडक्शन को बढ़ाने के बाद अमेरिका से भारत ने तेल की खरीद भी शुरू कर दी थी। तो अब यहाँ पर दिक्कत ये आ रही है कि भारत को कहीं ना कहीं अपने जनता को देखना पड़ रहा है और भारत को अपने जनता को देखते हुए तेल मंगवाने के लिए यहाँ पर अब उन साधनों को देखना पड़ रहा है जो साधन भारत के पास में है। वैसे आपको बता दें, अब आने वाले निकट भविष्य में कब तक ये सारी चीज़ें हल होती है ये कहना मुश्किल है, पर अगर ये चीज़ें हल नहीं हुई तो एक वक्त ऐसा आएगा जो लाल सागर का जो ये पूरा व्यापारिक सिस्टम ही है ना, ये पूरा व्यापारिक सिस्टम ही खत्म हो जाएगा। और ये लाल सागर के लिए और वहाँ के आसपास के देशों के लिए एक बहुत बड़ी दिक्कत होगी। इसलिए दिक्कत होगी क्योंकि जब रोजगार के साधन खत्म हो जाते हैं तो फिर कलेश ही कलेश मचता है। वैसे यहाँ पर आपकी क्या राय है, आपको क्या लगता है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।